जेजेपी भूपेंद रोड़ा के गड़ में सेंध लगाने में जुट गई है जननायक जनता पार्टी कल यानी की 9 दिसंबर के दिन जजजर में जन सरुकार रैली का आयूजन करने जा रही है जिसको सफल बनाने के लिए जजजपा के प्रधान महासचेव दिगविजे चौटाला ने भी मोर्च संभाला हुआ है जो बिवानी तक रात को ये काफिला 3-4 अजार का हो जाएगा और कल 10 अजार का काफिला हम ले करके जाएंगे गड़ तो जनता बनाती है और गड़ जो है प्रजात आंतरिक प्रणाली में नहीं हुआ करते जेजेपी ने दिगविजे चौटाला के नित्रित्यु में अपने पैतरे गाउं से बाइक रैली शुरू की जितमे सेक्डों की संख्या में पार्टी के योवा कारेकरताओं ने भाग लिया सिर्चा के गाउं में बाइक रैली के पहुचने पर जजजपा कारेकरताओं द्वारा उनका जोरधार स्वागत किया गया बाइक रैली को लेकर दिगविजे सिंग चौटाला ने कहा कि जजजपा के तीजरे स्थापन दिवस को लेकर काफी जोश देखने को मिल रहा है और भिवानी तक हजारों की संख्या में लोग बाइक रैली के साथ जुड़ेंगे उन्होंने कहा कि रोतक और उसके आसपास का एरिया देश के पूर्व उपमुख्यमंत्री चौदरी देविलाल का घर रहा है और जेजेपी किसी के गड़ में रैली का आयूजन नहीं कर रही है बलकि अपने घर में रैली कर रही है बहुत जोश है आगे आगे और मोट सेकल जुटते जा रहे हैं मुझे उमीद है कि बिवानी तक राज को एक काफिला 3-4 अजार का हो जाएगा और कल 10 अजार का काफिला हम ले करके जाएगे बतादे कि जेज़ेपी की ये बाइक रैली चोटला गाउं से शुरू हो कर सिर्चाव पतेहबाद और हिसार के गाउं से होते हुए भिवानी पहुचेगी बाइक रैली का ठेहराव भिवानी में होगा और उसके बाद 9 दिसंबर को जज़पा के तीसरे स्थापन दिवस पर जजजर में रैली स्थल पर बाइक रैली का समापन होगा सिर्चा से सतनाम सिंग पंजाब के सिरी टीबी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद